हेलो फ्रेंड्स, होप आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। सो आज मैं आपको लेके जाने वाले हैं lonavala, जो कि मुंबई के पास ही एक छोटा सा हिल स्टेशन है और मुंबई का में ये काफ़ी ज़्यादा ये फेमस है। तो आज मैं वहाँ लेके आपको जाने वाली हूँ। तो मैं निकल चुकी हूँ नवी मुंबई से। नवी मुंबई से इसका जो अप्रॉक्स जो डिस्टेंस रहेगा वो 85 किलोमीटर्स रहेगा। और उसी के साथ साथ आपको ये खूबसूरत से जो है टनल्स देखने को मिलेंगे। काफ़ी सारे टनल्स हमें इस रूट पे मिलेंगे, जो कि मैंने पहली बार एक्सपीरियंस किए है। बहुत ही ह्यूज ह्यूज ये जो टनल्स हैं यहाँ देखने को आपको मिल जाएंगे।
जिससे आपको ड्राइविंग का एक अलग ही एक्सपीरियंस मिलने वाला है। तो यहाँ हम फूड कोर्ट में रुक गए थे, वहाँ हमने लिया मिसल पाव, वड़ा और यहाँ पे लिया है साथ ही में पाइनएप्पल शीरा। तो मैं मिसल पाव पहली बार यहाँ खा रही हूँ, जो कि एक ग्रेवी होती है, ग्रेवी के ऊपर खूब सारा सा नमकीन होता है, उसे पाव के साथ खाते हैं।
तो लंच ख़त्म करने के बाद हम लोग फिर से निकल चुके हैं अपनी जर्नी पे। और यहाँ राइट साइड में देख रहे हैं ना, एक और टनल हमें देखने को मिल रहा है। I think ये जाने के टाइम पे हमें ये टनल मिलेगा। सो अभी यहाँ से प्रॉपर जो है हिल जो है देखना स्टार्ट हो चुके हैं और बहुत ही खूबसूरत सीनिक व्यू यहाँ हमें देखने को मिल रहा है। सो हम निकले वीकडेज पे तो इतना ज़्यादा ट्रैफिक हमें देखने को नहीं मिला, बट अगर आप लोग वीकेंड्स पे आ रहे हैं तो आप अर्ली मॉर्निंग निकलिए, अदरवाइज़ आपको जाम यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो जिस रूट से हम जा रहे हैं ना, इसको बोलते हैं बैंगलोर मुंबई हाईवे। सो ये आपको पुणे भी कनेक्ट करता है। अगर आप पुणे जा रहे हैं तो सेम यही वाला आपको रूट पुणे भी कनेक्ट करता है। सो फाइनली हमें बोर्ड यहाँ देखने को मिल गया, खंडाला एंड lonavala. जी हाँ, खंडाला वही जो आमिर खान ने सॉन्ग गाया था ना, आती क्या खंडाला, जी हाँ वही वाला <laughs> खंडाला है ये। सो अभी हम निकल चुके हैं आगे, अभी हम lonavala पहुंच गए हैं। ये lonavala ही है। और ये आप ये जो वॉल्स देख रहे हैं ना बड़ी बड़ी, ये यहाँ पे डैम है कोई तो, तो ये डैम का बैक साइड का एरिया है जो यहाँ हमें देखने को मिल रहा है। और यहीं पे आसपास वो जगह है जहाँ पे the famous show Bigg Boss house यहीं पे कहीं पे है, जो कि एक सीक्रेट है, वो आज तक किसी को नहीं पता है कि बिग बॉस हाउस एक्चुअली में है कहाँ, बट यहीं पे है वो lonavala में, ये मैं आपको बताना चाहूँगी। सो यहाँ से हमने जो है हिल्स अप हिल्स जाना शुरू कर दिया है, ये देखिए। और यहाँ पे सनसेट भी होता हुआ हमें देखने को मिला। ये भी एक यहाँ पे पॉइंट है, बट हम यहाँ पे नहीं रुकेंगे, हम जा रहे हैं टाइगर हिल्स, टाइगर पॉइंट पे जा रहे हैं। वहाँ पे आपको खूबसूरत सा जो व्यू है वो देखने को मिलेगा। सो इसलिए अभी हम यहाँ नहीं रुक रहे हैं। सो अभी काफ़ी आगे जाएंगे। यहाँ पे भी जो है काफ़ी सारे जो सीनिक व्यू हमें देखने को मिल रहे हैं। यहाँ से भी जो है हिल्स, अ, विजिबल है। होपफुली हम सनसेट से पहले पहुँच जाए, क्योंकि वही हमारा मेन मोटिव रहेगा कि हम टाइगर पॉइंट से सनसेट देख सकें, क्योंकि वहाँ का जो सनसेट है वो काफ़ी फेमस है, वही हम देखने को जा रहे हैं। सो फटाफट से गाड़ी चलाते हैं। सो फाइनली हम पहुँच चुके हैं टाइगर पॉइंट। सो ये देखिए कुछ ऐसा सा इसका व्यू है जैसे ही हम एंटर करते हैं। सो यहाँ पे आपको साइड में रेलिंग देखने को मिलेगी और काफ़ी सारी चेयर्स हमें यहाँ देखने को मिल रहे हैं। सो थैंकफुली हम सनसेट से पहले पहुँच गए। अभी सनसेट नहीं हुआ है बट होने ही वाला है, विद इन क्यू, फ्यू मिनट्स ये सनसेट हो जाएगा। तो उससे पहले जो सारा जो व्यू है हम कैप्चर करने की कोशिश करेंगे। और ये देखिए यहाँ मैं आपको दिखाना <laughs> चाहूँगी काफ़ी सारे क्यूट क्यूट, अ, स्मॉल मंकीज यहाँ हमें देखने को मिले हैं।
सो ये काफ़ी शैतान होते हैं तो इनसे अपना जो सामान है वो बचा के रखिए, लेके एकदम भाग जाते हैं आपका सामान। सो ये देखिए, सो काफ़ी संख्या में यहाँ पे मंकीज देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको रेलिंग दिख रही है और खूबसूरत सा सनसेट होता हुआ आपको दिख रहा है। और यहाँ पे आपको ऐसा लग रहा होगा ना फॉग है, बट ये फॉग नहीं है, ये जो है क्लाउड्स काफ़ी नीचे आए हुए हैं क्योंकि काफ़ी टॉप पे है ये सो ये देखिए, और यहाँ पे ये देखिए दो मंकी यहाँ पे भी बैठे हुए हैं।
Tiger point.
और ये देखिए, और यहाँ किसी का प्री वेडिंग शूट भी चल रहा है, तो I think ये काफ़ी फेमस प्लेस है, तो लोग यहाँ पे प्री वेडिंग शूट भी करने आ रहे हैं। और यहाँ पे सनसेट होता हुआ देखने को मिल रहा है और काफ़ी ज़्यादा चहल पहल है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लोग देखने को मिल रहे हैं हमें। तो चलिए थोड़ा आगे जाते हैं और एक्सप्लोर करते हैं।
सो फाइनली फ्रेंड्स हम लोग पहुँच चुके हैं टाइगर पॉइंट। ये जो मेरे पीछे आप जो एक हिल देख रहे हैं ना, इसी को टाइगर पॉइंट बोलते हैं। यही यहाँ का फेमस टूरिस्ट अट्रैक्शन है जो कि पुणे से मुंबई से लोग देखने आते हैं। और बहुत ही खूबसूरत ये जगह है, यहाँ से सीनिक व्यू आपको देखने को मिलता है और साथ ही साथ यहाँ फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ आ सकते हैं वीकेंड्स पे। और बहुत ही क्वाइट प्लेस है, सो यहाँ पे आपको आके एकदम रिलैक्सेशन का एहसास यहाँ पे होता है। सो, यहाँ से मैं आपको जो पूरा है आपको व्यू यहाँ पे करा देती, थोड़ा जूम करने की कोशिश करूँगी क्योंकि क्लाउड है काफ़ी तो नीचे इतना विजिबिलिटी नहीं है, तो जूम करके आपको दिखाना चाहूँगी आसपास का जितना भी एरिया है। होप आपको मेरा ये lonavala का आज का जो व्लॉग है पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, वहाँ से आपको लेटेस्ट अपडेट मेरे वीडियोस के नए व्लॉग्स के मिलते रहेंगे। ये देखिए थोड़ा जूम करके और मैं यहाँ दिखा देती हूँ, यहाँ कुछ रिवर्स भी हमें देखने को मिल रहे हैं। और जो ऊपर जो स्काई का है ना आ, कलर, वो ऐसा लग रहा है कि जैसे किसी ने पेंट कर दिया है, बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे जो है व्यू देखने को मिल रहा है। बहुत ही अच्छा यहाँ पे सीनिक व्यू देखने को मिल रहा है। मेरे लिए it's a new experience, तो आप भी ज़रूर आइए एक बार।